अगर आपको कभी किसी solid की density फाइंड करने हो तो उसका फॉर्मुला क्या होता है तो रो इक हाँ पर हमारे पास density का फॉर्मुला क्या होता है mass of unit cell upon volume of unit cell ठीक है तो यह क्या होता है रो का जंदर फॉर्मुला होता है यह आपको पता होगा पर इसको और modify करते हैं किस type से कि जैसे कि हम पर mass of unit cell कोई भी हमारे पास unit cell होते हैं वो किस चीज़ से बनते हैं lattice points ही तो बनते हैं तो number of lattice points into into उनका mass ठीक है कि जैसे कि lattice points को हम किसे दिन उनकरते हैं जैट से into क्या हो जाएगा उनका mass ले लेंगे तो mass of unit cell ठीक है और यहाँ पर volume of unit cell किसी भी हमारे पास unit cell होती है a3 की तरह होती है तो उसका हम volume किस में लेते हैं a3 ठीक है तो इस ताइप से यह हमारे पास क्या हो जाएगा formula हो जाएगा बट यहाँ पर जो m होता है वो होता है mass of one lattice point ठीक है तो इसको हम क्या करते हैं आवो गादर नमबर जो होता है उसे divided करते हैं तो m equals हो जाता है m upon n a ठीक है यह हमारे पास आवो गादर नमबर होता है 6.023 into 10 to the power 23 ठीक है यह हमारे पास होता है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे z into यहाँ पर value लिखेंगे m upon n a into में क्या लिखेंगे a3 ठीक है और यह हमारे पास row तो इसका जो formula होता है जो आप numerical ने apply आप अगर हमें इसको simply याद रखना है तो किस साइब से याद रख सकते है इसको मिस साइब से याद रख है कि रो equals to z into m upon na into na a3 ठीक है रो equals to इसको क्या पढ़ेंगे जा इसको पढ़ेंगे मा इसको न और यहाँ पर यह ए ठीक है इस साइब से तो यह क्या हो जाएगा रो कर्सू जा से जैड मा से एम ना से एन ए और यहां पर यह एक क्यों ठीक है तो इस टाइब से यह की ट्रिक होती है जो हम इसको लांग कर सकते हैं देंसिटी ओफ यूनेट सेल ओक्यू तो आप लोग भी यह समझ में आओगा थैंक्यू सो मच